हाय दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Mahamaya selection में। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग फिर से आए हैं आपके सामने RBI security guard के इंग्लिश के सेट को लेके, और ये है सेट नंबर थर्टीन। इसके पहले इंग्लिश, मैथ और रीजनिंग के तीनों के बारह बारह सेट आ चुके हैं। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर उस सभी वीडियोस को देख सकते हैं। और तीन से पाँच हमारे लाइव क्लासेस चलते हैं फ्रेंड्स, उस लाइव क्लास में आप आके जरूर जुड़िए हमसे, ठीक है, डेली जुड़िए। उसमें हम मैथ्स, रीजनिंग और इंग्लिश से क्वेश्चंस लाते हैं। जितने भी एक्स सर्विसमैन हैं सभी कैंडिडेट्स को मैं कहता हूं कि आप उसमें जुड़िए। और कोई भी स्टूडेंट्स है जो कि रेलवे, एस एस सी या और कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, वो भी अगर मैथ पढ़ना चाहते हैं, रीजनिंग पढ़ना चाहते हैं या इंग्लिश पढ़ना चाहते हैं तो हमारे क्लासेस को अटेंड कर सकते हैं। तीन से पाँच जितने भी क्वेश्चंस मैं पढ़ाऊंगा उसमें अगर आपको नहीं समझ में आएगा आप मुझसे पूछ सकते हैं, एक बार दो बार पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है आपका, ये बेस्ट एक्सप्रेसेस दिया हुआ है फ्रेंड्स, आपको बताना है कि कौन सा। In each of the questions below choose the word that best expresses the meaning of the given word. Best expresses means क्या हुआ, सेम मीनिंग, सेम मीनिंग कहें या आप कहें तो कह सकते हैं हम लोग सिनोनिम्स, साइनोनिम्स पूछ रहा है, ठीक है ना, साइनोनिम्स के क्वेश्चन है। चलिए चलते हैं next question, question number one पे। क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है, कॉम्प्रीहेंसिव। कॉम्प्रीहेंसिव का सिनोनिम्स क्या होगा आपको बताना है। तो कॉम्प्रीहेंसिव का अगर मतलब बात करें ना तो फ्रेंड्स इसका मतलब क्या होता है, व्यापक होता है, व्यापक या कहें तो विस्तृत होता है। क्या होता है, व्यापक या विस्तृत होता है। अगर इसके ऑप्शंस का बात करें तो पार्शियल मीन्स क्या होता है, पार्शियल मीन्स होता है अधूरा। क्या होता है, अधूरा। सरकमस्क्राइब का अगर बात करें ना तो सरकमस्क्राइब मीन्स होता है शर्त लगाना, प्रतिबंध करना, परिक्रिया करे, ठीक है। तो क्या होगा, शर्त लगाना भी कह सकते हैं, प्रतिबंध भी कह सकते हैं। मैं प्रतिबंध लिख देता हूं, ठीक है, प्रतिबंध। कंप्लीट मीन्स क्या होता है, पूरा। कंप्लीट क्या होता है, पूर्ण रूप से या पूरा, ठीक है। और डेफिनेट का अगर बात करें ना तो निश्चित या स्पष्ट बोल सकते हैं, निश्चित या आपका क्या हो गया, स्पष्ट हो गया, स्पष्ट, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स इसका क्या बोला, कॉम्प्रिहेंसिव व्यापक या विस्तृत तौर पे, मींस टोटल, कंप्लीटली कह सकते हैं। तो इसका आपको क्या लग रहा है, ऑप्शन नंबर क्या होगा, सी जो होगा, पूर्ण रूप से, completely is the right answer. और क्वेश्चन नंबर वन का option number C is the right answer. अगर इसका एग्जांपल देखना चाहिएगा तो ऐसे कह सकते हैं ना कि the book is comprehensive. इसका मतलब क्या हो गया, मीन्स ये हो गया ना कि it deals with all my problems about the subject, मतलब जितना भी प्रॉब्लम है ना सब इसमें दिया हुआ है, विस्तृत रूप से इसमें ज्ञान दिया हुआ है, ठीक है। ये एग्जाम्पल आप ले सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टू पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर टू में क्या दिया हुआ है, आपको कैंडिडेट का बताना है, कैंडिडेट का साइनोनिम क्या होगा। तो कैंडिडेट मीन्स क्या होता है, अभ्यर्थी। क्या होता है, अभ्यर्थी, या कहें तो स्पष्ट भी कह सकते हैं, स्पष्ट, या कहें तो खड़ा होना, ठीक है। अब क्या होगा, टैक्टफुल। टैक्टफुल मीन्स क्या हो गया, विनम्र हो गया, विनम्र, ओके। ट्रूथफुल मीन्स अगर बात करें ना, ट्रूथफुल कहें तो ईमानदार, सच्चा।
ईमानदार जिसे ऑनेस्ट भी कहते हैं, सच सच्चा कह सकते हैं, सच्चा, स्पष्ट, सत्यप्रिय ये भी हो सकता है, स्पष्ट भी हो जाएगा। ओके, ब्रूटिस का अगर बात करें तो पासविक, जिसे हम वाइल्ड भी बोलते हैं, पासविक या कहें तो वाइल्ड, वाइल्ड भी इसे कहते हैं। ओके, वर्ड्स को आप लिखते जाइएगा फ्रेंड्स मेरे साथ साथ, जिससे आपका, नहीं तो बाद में वीडियोस को देख के फिर लिख लीजिएगा, अभी पढ़ लीजिए। होस्टाइल मीन्स क्या होता है फ्रेंड्स, शत्रुतापूर्ण, और इसका स्पेलिंग भी आपको याद रखना है, ठीक है। होस्टाइल का H O S T I L E, आपसे करेक्टली स्पेल्ड वर्ड में भी आपसे पूछ सकता है, ठीक है, जिसका हेटफुल भी कहते हैं, अंग्रेजी में कहा जाए ना तो हेटफुल होता है इसका मतलब, ठीक है। अगर कैंडिडेट का बात करें, स्पष्ट मीन्स सच्चा आदमी है, जो कहता है मुंह पे कहता है, स्पष्ट है, तो क्या होगा इसका, इसका हो जाएगा ट्रूथफुल, सच्चा। Okay, truthful is the right answer हो जाएगा। अगर इसका एक सेंटेंस लेना, his candid opinion was admired by everyone, उसका जो ओपिनियन है, स्पष्ट ओपिनियन है, जो सच्चा राय जो है ना, वो क्या है, सभी लोगों के द्वारा सराहनीय है, कह सकते हैं आप हिंदी में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपका करेक्टली स्पेल्ड वर्ड है, आपको बताना है कि चार ऑप्शन में से कौन सा सही है। क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका क्या, एपोलोजाई। आपको पता है एपोलोजाई क्या होता है, क्षमा याचना करना, ठीक है। क्या होता है, क्षमा याचना करना, आपने पढ़ा होगा, क्षमा याचना करना। अगर कहें ना, इसका मतलब होता है to express, to express one's regret, one's regret, अपने गलती को एक्सप्रेस करना। टू फील सॉरी, ये भी हो सकता है, फील सॉरी, ठीक है, ये हो सकता है। तो इसके स्पेलिंग क्या होगा, तो फ्रेंड्स इसका स्पेलिंग जो हो जाएगा ये होता है A P O L O G Y, option number D is the right answer, apology. Apology means क्या होता है, क्षमा याचना करना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फोर है। क्वेश्चन नंबर फोर में क्या कह रहा है, बेनिफिशियल। बेनिफिशियल मीन्स क्या होता है, आपको पता होगा, फायदेमंद, हितकारी, लाभदायक, फायदेमंद कह सकते हैं। इसका स्पेलिंग क्या हो जाएगा, तो B E N I F I C I A L, या इसे कह सकते हैं फेवरेबल भी कह सकते हैं, प्रॉफिटेबल भी कह सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएगा, beneficial. Option number C is the right answer. बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी क्या है, बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अगला है अपोजिट मीनिंग है, जिसे हम लोग कहते हैं एंटो कहते हैं। क्या कहते हैं, एंटोनिम, या कहें तो आपका क्या हो जाएगा, एंटोनिम्स हो गया, या कहें तो विपरीतार्थक शब्द भी इसे कहते हैं, अपोजिट मीनिंग। क्या कह रहा है, ब्रीफ। ब्रीफ मीन्स क्या होता है, संक्षिप्त करना। क्या होता है, समराइज करके बोलना, ठीक है, संक्षिप्त एक तरह से कह सकते हैं। अब आपको बताना है क्या हो जाएगा इसका। इंस्ट्रक्शन मीन्स क्या होता है, अनुदेश देना, हिदायत देना, अनुदेश, अनुदेश देना, हिदायत देना। कंसाइज मीन्स क्या होता है, कंसाइज मीन्स भी संक्षिप्त होता है। अगर आपसे इसका साइनोनिम पूछता है ना तो आप कंसाइज बोल सकते थे। इनॉर्मस मीन्स क्या होता है, बहुत बड़ा लिखना, बहुत बड़ा, या विशाल भी कह सकते हैं, बहुत बड़ा। और स्कैंटी मीन्स अगर बात करें ना तो स्कैंटी मीन्स तुच्छ हो जाएगा, तुच्छ, ठीक है। तो देखिए ब्रीफ मीन्स हो गया संक्षिप्त, मीन्स छोटे में लिखना, समराइज करके लिखना, और इनॉर्मस क्या हो गया, बड़े करके लिखना, बड़ा, बहुत बड़ा हो गया। तो ऑप्शन नंबर सी इसका क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
बिल्कुल। नेक्स्ट चलते हैं अगला क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है, इंडेंजर। इंडेंजर मीन्स क्या होता है फ्रेंड्स, आपने सुना होगा बहुत सारे एनिमल को कहा जाता है इंडेंजर्ड एनिमल है। इसका मतलब क्या हो गया, लुप्त प्राय जानवर है, लुप्त प्राय जिस पे ज्यादा ध्यान दिया जाता है। जैसे टाइगर हो गया, लुप्त प्राय है, इंडेंजर्ड एनिमल है। बहुत सारे ऐसे स्पेसीज है जो कि लुप्त प्राय जानवर है, ठीक है। अगर इसका एंटोनिम का बात करें ना तो पहले बात कर लेते हैं क्या क्या दिया हुआ है। वेंचर दिया हुआ है, वेंचर मीन्स क्या होता है, कार्य होता है। क्या होता है, कार्य, व्यापार, ये सब हो सकता है। थ्रेटन मीन्स क्या होता है, धमकी देना, डराना, धमकी देना या कहे तो डराना, ओके, डराना भी हो सकता है। नेक्स्ट अगर डिफेंड का बात करें, डिफेंड मीन्स क्या हो जाएगा, डिफेंड मीन्स बचाव करना, रक्षा करना, बचाव करना या रक्षा करना, ओके। और केयरलेस का अगर बात करें तो केयरलेस मीन्स क्या होगा, लापरवाह, लापरवाह, ओके। तो आपका क्या हो जाएगा, इंडेंजर मीन्स लुप्त प्राय, इसका क्या हो जाएगा अपोजिट का अगर बात करेंगे एंटोनिम का तो ऑप्शन सी हो जाएगा डिफेंड करना, रक्षा करना, बचाव करना is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलते हैं। आपका एक तरह से एनालॉजी से रिलेटेड क्वेश्चन है। जब भी आप गाना गाते हैं तो हम साउंड्स आता है, उसी प्रकार जब भी आप बात कीजिएगा, टॉक कीजिएगा तो कैसा आवाज आएगा, तो मम्बल आएगा। क्या आएगा, मम्बल, ठीक है, M U M B L E. अभी मैं सबका मतलब आपको समझाऊंगा जिससे आपको समझ में आ जाएगा। मरमर का अगर बात करें तो मरमर मीन्स होता है बड़बड़ाहट, बड़बड़ाहट, ठीक है। अगर विस्पर का बात करें, विस्पर मीन्स होता है फुसफुसाना, फुसफुसाना, ओके। अगर बात करें मम्बल का, मम्बल मीन्स क्या होता है, मम्बल मीन्स होता है आपका बुदबुदाना। जब आप बात करते हैं तो क्या करते हैं, बुदबुदाते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट अगर साउट का बात करें तो साउट मीन्स क्या होता है, चिल्लाना, चीखना, चिल्लाना, ओके। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, मम्बल हो जाएगा। मम्बल यहाँ पर सबसे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ क्या दिया हुआ है, लिक्विड। लिक्विड को हम लोग मेजर करते हैं किसके माध्यम से, लीटर क्या होता है, इसका यूनिट होता है। लीटर का स्पेलिंग यहाँ पे थोड़ा सा गलती है, L I T R E litre होता है। तो लिक्विड को मापने के लिए हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं, एक लीटर, दो लीटर, तीन लीटर ऐसे करते हैं। तो उसी प्रकार क्या होगा, तो उस प्रकार क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, तो उसका आंसर हो जाएगा वेट को, भार को मेजर करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, किलोग्राम का इस्तेमाल करते हैं। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही है फ्रेंड्स, याद रखना है, ठीक है। इसका हिंदी में भी आपके क्वेश्चन है, देख लीजिए, आप देख सकते हैं। तरल को लीटर में अगर हम लोग मापते हैं तो वजन किलोग्राम में होगा, यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से रिलेटेड क्वेश्चन है, क्या कह रहा है आपको देखना है। A small enclosure for cattle, मतलब ऐसा जगह ना जहां को कैटल को रखा जाए। कैटल घरेलू पशु जो होता है ना, उसे कैटल, शिप को, भेड़ को, पोल्ट्री एक्सेट्रा को रखा जाए, उसे हम लोग क्या कहते हैं, is called as क्या कहते हैं, आयरी कहते हैं, स्टाई कहते हैं, पेन कहते हैं या लायर कहते हैं। देखिए ऐसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं तो आपको सबका पता होना चाहिए इसे क्या कहते हैं, ठीक है। अब देखिए ईगल का जो नेस्ट होता है ना, उसे हम लोग क्या कहते हैं, आयरी कहते हैं। क्या कहते हैं, ईगल के नेस्ट को, nest of eagle, nest of घोंसला जो होता है ईगल का, उसे हम लोग आयरी कहते हैं। ई से आयरी याद कर लीजिए, ई से ईगल याद कर लीजिए, ठीक है।
स्टाई का अगर बात करें ना तो sty is a place where pigs live. ये क्या होता है? पिग का जगह होता है, सुअर का लिव, ठीक है। अगर हिंदी में बोला जाए तो सुअरशाला भी इसे बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सुअरशाला। ओके, पेन का अगर बात किया जाए, P E N pen, pen होता है small enclosure for cattle, sheep, poultry etcetera. मतलब यही आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर नाइन का सी हो जाएगा, ठीक है। जहां भेड़ रहता है, पशु पशु रहते हैं ना, पोल्ट्री पशु जो है जितने भी रहते हैं उसे पेन कहते हैं। लायर का अगर बात करें ना तो टाइगर जो रहता है ना लायर में रहता है, tiger lives in a lair. याद रखिएगा फ्रेंड्स, वेरी इंपॉर्टेंट है, tiger lives in a lair, in a lair. Okay, तो याद रखिएगा, हो सकता है इसमें आपसे पेन का पूछा है, अगले बार मैं आयरी का पूछ दे, तो आयरी याद रखिएगा, आयरी में ई से स्टार्टिंग होता है, उसी तरह ईगल का वो रहने का जगह है, नेस्ट है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए म्यूजिक जो है ना, म्यूजिक संग और प्लेड एट नाइट, क्या कह रहा है यहाँ पे भी आपका, अच्छा ये कह रहा है ना, ये आपका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है जिसे हम लोग कहते हैं अनेकार्थी शब्द। तो म्यूजिक संग और played at night below a person's window is called as, क्या कहते हैं आपको बताना है, ठीक है। इसे हम लोग क्या कहते हैं, तो म्यूजिक जो है ना बजता है या गाया जाता है रात में किसी पर्सन के विंडो के नीचे, खिड़की के नीचे, उसे हम लोग क्या कहते हैं, तो इसे कहते हैं क्या, सेरेनेड कहते हैं। क्या कहते हैं, सेरेनेड कहते हैं। ओके, याद रखिएगा, म्यूजिक संग और प्लेड एट नाइट, गाना गाया जाता है और बजाया जाता है रात में किसी आदमी के खिड़की के पास ना, तो उसे सेरेनेड कहा जाता है, ठीक है। सोनेट क्या होता है, स्मॉल सॉन्ग और लिरिक्स होता है। सोनेट क्या होता है, अ स्मॉल सॉन्ग और लिरिक्स, अ स्मॉल छोटा सा गाना या लिरिक्स जो होगा ना और लिरिक्स, उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, सोनेट कहते हैं, ठीक है। लिरिक्स क्या होता है, a song consisting of verses and chorus, ठीक है, लिरिक्स हो जाता है। और रिमो तो the part of piano duet played on the upper half of the keyboard. तो क्या होता है, प्रीमो जो है ना पियानो में बजाया जाता है, पियानो में बजा बजाने वाला और कीबोर्ड के ऊपर वाले भाग से जो बजाया जाता है ना उसे हम लोग क्या कहते हैं, प्रीमो कहते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, जो म्यूजिक या गाना रात में गाया जाता है और किसी पर्सन के विंडो के पास अगर गाया जाएगा ना तो उसे सेरेनेड कहा जाएगा, ठीक है। क्या कहा जाएगा, सेरेनेड कहा जाएगा। ओके, तो फ्रेंड्स ये सब थे आपके टॉप टेन क्वेश्चंस आपके इंग्लिश के रिलेटेड जो कि मैं आपके सामने लेके आया। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। हमसे जुड़े रहने के लिए Mahamaya Selection सब्सक्राइब कीजिए और हमें मोटिवेट करने के लिए लाइक बटन दबाइए कि इस तरह के वीडियोस आपके लिए डेली बेसिस पे लाता रहूँ। और तीन से पाँच बजे आपका लाइव क्लास होता है, सिर्फ संडे को नहीं होता, और डेली आपके लाइव क्लास लिए जाते हैं। तो डेली आप हमारे साथ तीन से पाँच बजे शाम में जुड़ सकते हैं। धन्यवाद।